जय श्री महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ आप बहुत ही खुश और प्रसन्न होंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, मैंने कई बार सुना है लोगों को सिद्धियाँ हासिल नहीं होती है, मंत्र से फ़ायदा नहीं हो रहा है। ऐसा इस कारण से होता है क्योंकि कलयुग में महादेव जी ने सभी मंत्र किलित कर दिए थे। सभी नहीं बोल सकते, कुछ मंत्र किलित कर दिए थे, अतः फलदायी सिद्ध नहीं होते हैं। परंतु यदि उनका उत्कीलन कर दिया जाए तो वो अवश्य ही फलदायी होते हैं। अभी मैं आपको उत्कीलन विधि बताने जा रहा हूँ। आप उस हिसाब से जो साधक हैं, जो मंत्र जाप करते हैं, साधना करते हैं, उसका उत्कीलन करना है। बहुत ही सिंपल विधि बता रहा हूँ और आपको हंड्रेड परसेंट फायदा मिलेगा ही मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। क्योंकि इसका उत्कीलन करने से सिद्धि एवं सफलता शीघ्र और अवश्य प्राप्त होती है। क्योंकि सभी जानते हैं महादेव जी ने कलयुग के लिए जितने मंत्र थे, सभी नहीं बोल सकते, कुछ मंत्र को किलित कर दिया था और उसका उत्कीलन भी महादेव जी ही कर सकते हैं। उसके उपाय महादेव जी ने ही बताया था। वो चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, आप लिख लीजिए। जिस मंत्र को आपको जपना है या जाप करना है उसको अष्टगंधक के द्वारा भोजपत्र पर एक तो आठ बार लिख लीजिए। जी हाँ, एक सौ आठ बार भोजपत्र पर लिखना है मंत्र जो मैं बताऊंगा। तो उसके बाद उसकी धूप दीप नवेद आदि से उसका पूजन करना है, ब्राह्मण भोजन कराएं। फिर एक मिट्टी के पात्र में पानी भर के मंत्र को, जिस मंत्र की आप साधना करना चाहते हैं वह चाहे कोई भी मंत्र हो, लिखित भोजपत्रों पर, जो लिखित भोजपत्र मतलब जिन पे आपने लिखा है एक सौ आठ बार, उनको उस घड़े में डालना है या फिर जल में प्रवाहित करने है, बहते जल में प्रवाहित करना है, तो उस मंत्र का उत्कीलन हो जाएगा। अब लिखना किस किस थे, अष्टगंधम में स्याही क्या क्या आती है, क्या क्या चीज़ मिलाई जाती है वो सुन लीजिए। गोरोचन होता है, कपूर होता है, हाथी का मध होता है, अगर होता है, कस्तूरी होती है, केसर होता है, लाल चंदन होता है, सफ़ेद चंदन होता है। एक्चुअल में तो ये चीज़ें होती है, लेकिन भाई कभी कभी ऐसा होता है ये सब चीज़ें, जैसे हाथी का मध कौन लाएगा, हमारे कौन लाएगा, कहाँ से लाएगा, जिसके यहाँ है वो कर सकता है, जिसके पास नहीं है तो इनमें से कम से कम पांच चीज़ आप ले लीजिए। मैंने आठ चीज़ें बताई है, पांच चीज़ इसमें से होनी चाहिए। गोरोचन मिल जाती है, कपूर मिल जाती है, अगर भी मिल जाती है, कस्तूरी मिल जाती है, केसर मिल जाती है, लाल चंदन मिल जाता है, सफ़ेद चंदन मिल जाता है। हाथी के मत थोड़ा दिक्कत है, बाकी हर चीज़ मिल जाती है। इस चीज़ के द्वारा आप अपने हर मंत्र को उत्कीलित कीजिए, ठीक है। जिस चीज़ के बारे में आपको पता नहीं भाई ये कीलित है या नहीं कीलित है, तो उसको उत्कीलन कर लीजिए। एक सौ आठ बार लिख लीजिए आप, किसी फ्राइडे को लिख लीजिए, सोमवार को लिख लीजिए, शुभ मुहूर्त में लिख लीजिए, कोई टाइम नहीं है। एक सौ आठ बार लिखिए और उसको पानी में बहाइए। मंत्र वही लिखना है जिसकी आप जाप करना चाहते हैं, जिसकी साधना करना चाहते हैं। जय श्री महाकाल, खुश रहिए। मंत्र को उत्कीलन करने के बाद आपको उसका फल अवश्य प्राप्त होगा, आपको सिद्धि अवश्य हासिल होगी, आपको साधना के फल जबरदस्त मिलेगा।